आज की इस Video में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे महंगी number plate कौन सी है? और आपने तो ये ज़रूर सोचा होगा कि जो फिंगरप्रिंट्स होते हैं, जिससे आजकल हम लोग के मोबाइल के लॉक खुल जाते हैं, जितने भी बड़े बड़े लॉक होते हैं वो ज़्यादातर फिंगरप्रिंट्स के होते हैं। तो आपको बता दें कि जो फिंगरप्रिंट्स होते हैं, जैसे उसमें उंगली में आपके एसिड गिर गया या कोई घाव हो गया तो क्या फिंगरप्रिंट्स चले जाते हैं? ऐसे ही Amazing facts जानने के लिए Video को एंड तक जरूर देखिएगा। फैक्ट नंबर वन, आपने वैसे तो बहुत तरह के बिच्छू देखे होंगे, निकल के आपने ब्लू कलर का बिच्छू देखा है? आप लोग अपनी स्क्रीन में देख सकते हैं कि जो बिच्छू है वो ब्लू कलर का है और ये जो बिच्छू है वो दुनिया में सबसे जहरीला बिच्छू है। फैक्ट नंबर टू, क्या आपको पता है कि जो एसएमएस होते हैं वो पहली बार कब भेजा गया था और किसने भेजा था और किसको भेजा था? तो आपको बता दें कि जो एसएमएस था वो तीन दिसंबर नाइनटीन नाइनटी टू को लंदन के एक इंजीनियर ने नील पापवर्थ जिनका नाम था, उनने अपने दोस्त को भेजा था जिनका नाम रिचर्ड जार्विस था। और उसमें क्या लिखा था अब आप लोग सोच रहे होंगे, तो आपको बता दें उसमें लिखा था मैरी क्रिसमस। और ये जो मैसेज था वो अभी रिसेंटली शायद बेच दिया गया है, जिसकी कीमत एक करोड़ में बताई जा रही है। फैक्ट नंबर थ्री, क्या आप जानते हैं कि ऐसी कौन सा देश है जहाँ पर मच्छर बिल्कुल होते ही नहीं हैं? तो आपको बता दें कि आइसलैंड ये एक ऐसा देश है जहाँ पर मच्छर बिल्कुल नहीं पाए जाते। इसकी वजह यह है कि यहाँ का जो टेम्परेचर है वो आइसलैंड का टेम्परेचर जो है वो कभी-कभी माइनस में चला जाता है, इस वजह से यहाँ पे मच्छर नहीं होते और मच्छर को एक समान टेम्परेचर चाहिए होता है रहने के लिए। फैक्ट नंबर फोर, आपने ये तो ज़रूर सोचा होगा कि अगर हम लोगों की जो फिंगरप्रिंट्स होती हैं, जिसको आजकल मोबाइल के लॉक में यूज़ किया जाता है और ज़्यादातर पासवर्ड में यूज़ किया जाता है फिंगरप्रिंट्स को, अगर उसमें एसिड गिर जाए उंगली में या कोई घाव हो जाए या कोई स्क्रैच आ जाए तो क्या हमारे जो फिंगरप्रिंट्स है वो गायब हो जाएंगे? तो आपको बता दें कि साइंस जो है वो ये कहता है कि अगर आपके फिंगरप्रिंट्स किसी तरह चले जाते हैं या तो एसिड गिरने से गायब हो जाते हैं तो वो एक महीने के अंदर वापस से वैसे दिखने लगते हैं, ऐसा बताया जाता है। फैक्ट नंबर फाइव, क्या आप जानते हैं कि डॉग्स जो होते हैं उनकी ऐसी कौन सी स्पेसीज है जो भौंक ही नहीं सकती? जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि जो डॉग की बेसेंजी स्पेसीज होती है ये इकलौती एक ऐसी स्पेसीज है डॉग की जो भौंक ही नहीं सकती है। फैक्ट नंबर सिक्स, क्या आप जानते हैं कि जब आप आँख बंद करते हैं तो आपको जो कलर दिखता है वो ब्लैक कलर नहीं होता है। हम में से कई लोग सोचते हैं कि वो ब्लैक कलर होता है, लेकिन आपको बता दें उस कलर का एक स्पेशल नाम होता है जिसका नाम इगनग्राउ कहते हैं। फैक्ट नंबर सेवन, क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे महंगी number plate कौन सी है? तो आपको बता दें कि जो आपकी स्क्रीन में जो गाड़ी दिख रही है इसका नाम है बुगाटी वेरॉन और इसकी कीमत लगभग 20 करोड़ है। और जो इसके में number plate लगी है जिसका में एफ वन लिखा है, ये जो number plate है उसकी कीमत 132 करोड़ है। क्यों शौक रह गए ना? जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यूके में एफ वन लेटर की ये number plate की बोली अभी जो लगी थी वो 132 करोड़ रुपये लगी थी, जो कि उसकी गाड़ी से भी ज़्यादा है। फैक्ट नंबर एट, ऐसा कहा जाता है कि जब ब्लैक एंड वाइट टीवी हुआ करती थी तब जब लोगों के सपने होते थे वो भी ब्लैक एंड वाइट हुआ करते थे। और आज भी 12% लोग ऐसे बताया जाता है कि जो वो ब्लैक एंड वाइट सपने देखते हैं, कलरफुल सपने उनको नहीं आते। फैक्ट नंबर नाइन, क्या आप जानते हैं कि बुर्ज खलीफा इतना बड़ा है कि आप वहाँ से दो बार सनसेट देख सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि एक बार आप वहाँ से ग्राउंड फ्लोर से सनसेट देख सकते हैं और फिर लिफ्ट पकड़ के टॉप फ्लोर में जाकर आप लोग टॉप फ्लोर से भी एक बार सनसेट देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 11, आप ये तो जानते होंगे कि प्रशांत महासागर और हिंद महासागर अगल बगल है, लेकिन वो आपस में कभी मिक्स क्यों नहीं होता, शायद ये नहीं जानते होंगे। तो आपको बता दें कि साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग ऐसा कहा जाता है कि जो ये एक ओशियन जो इसमें से है वो खारा है और एक जो है वो मीठा है। इस वजह से इन दोनों के बीच में एक झाग की दीवार बन जाती है, जिसकी वजह से जो पानी है वो नहीं मिलता। जो दूसरा रीज़न है वो ये है कि दोनों ओशियन में मिनरल्स डेंसिटी, टेम्परेचर अलग होने के कारण भी ऐसा होता है कि दोनों पानी आपस में नहीं मिलते हैं। अगर आपको ये आज के Facts अच्छे लगे हों तो Video को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली नई Video में, तब तक के लिए बाय बाय।